सभी फ्रेंज को मेरा नमस्कार आज की इस वीडियो में हम अनन्चतुर्दशी का सही मूरत महत्व और उसकी विधी के बारे में जानेंगे तो सबसे पहले विश्णु भगवान की जै अनन्चतुर्दशी का व्रत बहत्रपद महा के शुकल पक्ष की चतुर्दशी को तिथी को रखा जाता है इस व्रत को रखने से भगवान विश्णु के कृपा प्राप्त होती है पाप नश्ठ होते हैं और विश्णु लोग में स्थान प्राप्त होता है अनन्ट चतूर्दशी व्रत में यम्ना नदी भगवान शेशनाग और भगवान श्री हरी की पूजा करने का विधान बताया जाता है कलश को मा यम्ना का स्वरूप मानते हुए उनकी स्थापना की जाती है साथ ही शेशना के रूप में दुर्वा रखी जाती है और कुछ से निर्मित अनन्ट की स्थापना भी की जाती है सूत या दिश्यम के धागे को भी अनन्ट स्वरूप मान कर रक्षा सुत्र के तोर पर उसे कलाई में बांधा जाता है इस दिन भगवान विश्यम के अनन्ट स्वरूप की पूजा की जाती है और परिजनों के हाथों में रक्षा सुत्र बांधा जाता है इस व्रत को करने से भगवान विश्यम के किरपा प्राप्त होती है और विश्यम लोक में स्थान प्राप्त होती है लेकिन इसके लिए 14 बार ये 14 साल तक अनन्चतुर्दशी का व्रत करना पड़ता है अनन्चतुर्दशी के दिन यानि 9 सितंबर को भगवान विश्णु के अनन्च्वरूप की पूजा करने का शुब समय प्राते काल 6 बज कर 3 मिनट से शाम 6 बज कर 7 मिनट तक है इस दिन पूजा का शुब समय 12 घंटे से अधिक का है अनन्चतुर्दशी की पूजनविधी प्राते कास नानादी नित्ते करमों से निर्वित होकर कलिश की स्थापना करे कलिश पर अश्टदल कमल के समान बने बरतन में कुछ से निर्मित अनन्त की स्थापना की जाती है यह हल्दी से रंग कर बनाया हुआ कच्चे डोरे का चोधा गाटो वाला अनन्त भी रखा जाता है अनन्त की वंदना करके उसमें विश्नु भगवान का आवान तथा ध्यान करके गंध, अक्षत, पुश्प, धूप, दीप, नवेद्य, आदी से पूजन करें विश्नु भगवान की कथा करें, उसके पश्चात इस अनन्त को पुरुष अपने दाइने हाथ में और स्रीयां अपने बाई हाथ में बांध ले यह डोरा विश्नु भगवान को परसं करने वाला तथा अनन्त फल देने वाला माना जाता है यह व्रत धन पुत्रादी की कामना से किया जाता है इस दिन नए डोरे के अनन्त को धारन करके पुराने का त्याक कर देना चाहिए इस व्रत का पारण ब्रह्मन को दान दे कर करना चाहिए सो फ्रेंड्स आपको यह मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू फर वाचिंग बाई